नमस्का दोस्तो हमार यूट्यूब चैनल फी भी लोग टूटेक में आपका बहुत-बहुत स्वागते दोस्तो आज जो हम बात करने वाले जो कि अपना बोलेरोग पीकप का जो यहीं मुझा led करता है उसका जो टो आपको पूरा यह जो समझ जाएगा कि यह जो रह टॉbuat का देता है जो कि अपके है चो उसके резкіणल के लिए जो वागी igual लाइट नहीं आएगा जैसे आप इगनीशन से स्विच्छ आन करते हो जो चैक इंजिन लाइट नहीं को तो है जो वाइरिंग बागे गाड़ियों के अंदर लगबक सेमी रहती है तो आप वीडियो आखेर तक देखें तभी समझभा होगे ओके दोस्तों तो चलिए आज क्वेडियो शुरू करते हैं दोस्तों देखिए अभी मेंने जो एक आपका रीले आपे ड्राउ करके रहा है यह पर एक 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 एम ने अपना इगनिशन स्फीजी देखे जो आपका में ड्रीले होता है उसके अदर अपने चार पॉंट रहती है जो दूए अपने कोल के 85-86 और जो 30 को पर आपका का है 12-all direct देख रहे हैं जो कि ऐसीम के लिए जाता है तब्लियों एक्टिवेट होगा और तो इभी आपका जो आगे जो के सेंसर लगे रहते दोस्तों वह हरमास सेंसर, CKP sensor, Crank shaft जो push sensor होता है तो उसके लिए आपका जो output भेजेगा जब तक आपका ECM नहीं होगा तबी आपका output भेजना जो sensor के लिए आपका नहीं निकाले और जो check engine light के लिए जो भी supply आना चाहे आपका जब हम इगनिशन ओन करेंगे तो इगनिशन के स्विच के उपर आपना जो 12 होल रहते हैं वह आपका कहा पर जाता है दोस्तों एक रिले के लिए जाता है जो की 86 पीन के उपर और जो आगे देखें आपके ECM के लिए जाता है करता है कि आपका जो में रिले उसको एक्टिवेट करने या निकरना मतलब अपका क्या है इसे मपर ग्राउंड का सब्ले निकलता है रिले के लिए तो यह आपका रिले अक्टिवीट होगा और यह आपका 80 सिंद पीन से होके यह देखें आपका आउटवर्ट में लिए आपक आपका इसे मवर्किंग में आएगा तो यह आपका जो आउटपूट भेज़ेगा सेंसर के लिए जो भेजना चाहिए ओके दोस्तों लेकिन जो इस रिलो को जो एक्टिवेट करना वह भी आपका जो है इसे म के हाद में कि आपना आई सेम कोई से में अपना टेक करेगा कि जो में रिलो उसको एक्टिवेट करना है नहीं करना और जो आपका सप्लाय में रिले आउटपूट देगा जब तो कि आप पे जो अपनी ग्राउंड सप्लाय नहीं आएगी 85 पीन के उपर आपके एसेम से जो ग्राउंड आती है आपके वह नहीं आएगी तब तब तक पेलोल आपके 87 से होके जो इसेम के निकलने चाहिए हो नहीं निकालेगी तो यह अपका जो बहुत से स्प्लाय में क्यों कंफूजन हो जाते है कि आप जो चेक करते सप्लाय एक्टिवेट के उबर तो इगनिशन तो बताता है लेकिन जो ग्राउंड चेक करना चाहिए हो न नहीं तो आपको केसिया चक नहीं जो यहां से जो रिली के जो श्वाकेट के अılरक एक जो मल्टीमिटर के लिडिए वह फचांदेने आपको Rivera के यहां को बसा दाने बोल्टीमिटरगा आपका सही रहेगा और AT6 के उपर भी आपका क्या है इगनिशन से जो करंट हो आता होगा यह पे भी आपको 12 मिलते होंगे और आगे जो ECM को जाने चाहिए वो भी सही होंगे ओके दोस्तों और यह जो AT7 से जो आपके आउटपूर्ट देना चाहिए जो में रिले जो 30 को पर 12 अपका AT7 से आउटपूर्ट देना चाहिए यह भी आपका सही रहेगा तो आपका जो गड़बड़ी रहेगे ECM के अंदर होगे जो में रिले आपका एक्टिवेट ने होता है बहुत सी बार तो आपका जो गड़बड़ी रहेथी ECM के अंदर हेथी ECM आपका जो ग्राउड निकलना चाहिए इस रिले के लिए वो नहीं निकलता है इसको एक भी आपका ग्राउड निकलेगा दोस्तों जब इसको इसको जाएगा जैसे यहाँ से आप चाहिए अन करेंगे इगनेशन अपना ओन हो जाएगा तो यहाँ से जो एक ट्वेलोल का सप्लाइब के लिए निकल जाएगा और इस रिले के लिए निकल जाएगा रेकिन रिले आपका फिर भी आक्टिवेट ने होगा जब तक आप ECM आपक के लिए जो जाने चाहिए इस रिले से हो जाएगा मतलब यहाँ पर आपके ग्राउंट आ गई तो आपका ट्वेलोल डायरेक्ट तो आपका ECM के लिए निकल देगा तो ECM आपका एक्टिवेट हो जाएगा तभी वरकिंग में आएगा तभी आपका जो जेक इंजिन लाइ अपर रिले भी चेंज करके देखते हो फिर भी आपका जो में रिले अक्टिवेट होता है यह पर आपके पॉजिटिव है लेकिन आपके ग्राउंट नहीं रही दे जो आपका ECM देता है तो आपका जो प्रॉब्लम का पर रहेगा दोस्तों ECM के अंदर यह वायर आपकी य आपके जो supply निकलना चाहिए जो connector से तो यह पर चो कंटिवेटी मिलनी के जाहिए हो तो आपका ECM के आपका जो आपका ECM देना चाहिए एक जो ग्राउंड का जैसे ignition आपका करेंगे तो एक सप्ले आपका ECM को जाएगा और जो एक आपका ग्राउंड का देगा इस में रिल प्रोब्लेम रहता है दोस्तों ECM के अंदर देते हैं ओके दोस्तों आशा करता आपको यह छोटी से जो वाइरिंग आपको समझ में आ गए होगे वीडियो अच्छे लेगे तो लाइक जरू कर देना दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए यूगिए अमारी चैनल पर सब्सक्राइब कर दोस्तों आज की वीडियो में इतनी मिलते हैं कि वीडियो में तब तक के लिए जहें दो वन देमातर बोस्तों